हेलो एरिवरिवन वेलकम टू माई योट्यूब चामिल गार्डन गाइड तो जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग देख रहे हैं ये खुबसूरत सा प्लांट और उसी के साथ एक बहुत प्यारा सा मौसम हमारे फ्लार के साथ जिसका की नाम है कैलिफोर्निया पॉपी तो आप इस प्यारा फूल मिलता है और गार्डन की शोभा बढ़ाता है तो ये एक फेबरी का प्लांट हो गया है हमारा आप लोगों को इसकी केर करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है जैसा कि आप लोगों को पता है मैं बहुत बेजी थी सीड लगाने के बाद मुझे पता ही नहीं कौन से सीड मैंने कहा लगाए है और फिर उसके बाद ये प्यारी सी फ्लावरिंग देखने का मज़ा ही कुछ और था तो ये हो गया है आज हम आपको दिखाएंगे फेबरी में होने वाले फ्लार्स तो बने रहीं वीडियो में हमारे साथ नेक्स्ट प्लांट जो हमारा आत और विटर में अगर इसे लगाएंगे तो पहले से ही इसकी फ्लावरे की शुरू हो जाती है लेकिन संफ्लार टॉल को आपको सहारा देकर खड़ा करना पड़ेगा अधर्वाइस ये कुछ ऐसा जुका हुआ खड़ा रहेगा क्योंकि फ्लार का जो वजन होता है वो बहुत ही जादा कमजोर होती है तो उसको आपको एक सहारा देकर खड़ा करना पड़ेगा वाटरिंग अच्छे से करनी पड़ेगी और संलाइट की ज़रूरत इसे बहुत जादा होती है साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक बहुत में टिप इसके बारे में देना चाहूंगी आप मेरा ये वाला संफलार टॉल देख सकते हैं इसके अंदर आप लोगों को दिख रहा होगा कि कली जुड़ी हुई है अगर आप चाहते हैं कि आपका संफलार बड़ा हो तो आप इसकी पिंचिंग कर दें जिससे कि आपका जो फलार है उसका साइस बड़ा हो जाए और नेक् सकते हैं कितना प्यारा यह प्लांट लग रहा है बहुत ही खुबसूरती के साथ इस पे एक बार फिर से फ्लार्स आने शुरू हो गए हैं यह हमारा येलो टिकोमा और यह चिडिये भी अपनी आवाज आप लोगों को सुनाना चाहती है तो सुनिए आप इनकी भी आवाज उस के अंदर कलियों की मातरा देख सकते हैं कि कितनी सारी इसके अंदर कलिया आ रही है यह देखिए कितने खुबसूरती सी प्लांट साइड में रखा हुआ है छोटे से पॉट में लगाया है आप लोग चाहें तो बास्केट प्लांट की तरह भी उस कर सकते हैं वाटरिंग इ अच्छे से ग्रो कर पाते हैं तो यह हमारा रेड कार्नेशन आप लोग इसे नर्सरी से भी पर्चेस कर सकते हैं मैंने भी नर्सरी से ही पर्चेस किया है मैंने इसे सीट से नहीं लगाया है तो फ्रेंस इसके बाद हमारा आता है ब्यूटिफुल सा प्लांट जिसका की नाम तो फ्रेंस ये पैंसी का हमारा प्लान जो कि आप देख सकते हैं पैंसी डीबील मिक्स फ्रेंस लास्ट येर इसके सीड डाले थे गर्मियों में चले गए थे और सर्दियों में दुबारा से आकर ग्रोव करने लगे हैं और बहुत ही इसी से आपको पता चल जाएगा कि एक ब प्लांट है तो उसके अंदर चाय की पत्ती डलती रहती है जिसके कारण इसको भी थोड़ा से न्यूट्रिशन मिल जाता है और यह अच्छे से ग्रोव करने लगता है तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर भी मेरा ये पैंसी हो रहा है ये स्मॉल है पैंसी डीबील विक् जिसकी वीडियो आप लोगो ने बहुत पसंद की है तो यह पैंसी डीबील मिक्स अलाइसम के साथ है अलाइसम का पौधा इस बार मुझे जो फ्लिपकार्ट से सीट्स आये थे उसके अदर अलाइसम के सीट्स नहीं थे लास्ट यर जो सीट्स यहां पर गिर गए थे उनही कुछ फेबरी के प्लांट अभी खतम नहीं हुए है और भी है आगे चलते हैं चलिए तो फ्रेंस एक प्लांट हमारा आजाता है यह जो की है लिूपिन पिक्सी ड्राफ जितना बड़ा इसका नाम है उतना ही छोटा यह प्लांट है उतनी ही कम केर इसकी हुई है और प्लां है वाइट पिक गिश एक यह परपल प्लांट है और इसी के साथ एक यह है तो मैंने इसकी वीडियो आप लोगों को अपने चानल पर प्रोवाइड कर आई हुई है अगर आप लोगों को देखना है कि सीच से कैसे ग्रो होता है तो चानल मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक् चेक आउट कर लेजेगा इसी के साथ हमारा मोस्ट फेवरेट प्लांट आज आता है डेहलिया इस बार फ्रेंड्स डेहलिया मेरा जाद अच्छे से ग्रो नहीं हो पाया है क्यूंकि डेहलिया थोड़ा सा में भी कह सेते हैं नाटक बास प्लांट है उसे केयर की थोड़ी ज इसारे से गुल्दाओदी या क्रिस्थैनिमम हमारे पास है जैसे कि फ्रेंड्स आप लोगों को पता है इससे पहले जो मेरे गार्डन में बहार आई हुई थी वो येलो फ्लार्स की थी लेकिन अब जो आई हुई है वो है वाइट फ्लार्स की और पिंक फ्लार्स की ये हमा बात है कि आप इसे कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं और आप इसे सीट से भी लगा सकते हैं एक दम रफ टफ सा प्लांट है बस इसमें वाटरिंग का ख्याल रखना है और बाकी आपको फूल खुद ही देता चाहिए देख सकते हैं बहुत ही प्यारा साइज और कलर इतना प्या प्लांट है आप जब इसे अपने घर में लगा देते हैं तो बस आपको क्या ख्याल रखना है कि इसको धूप मिलती रहे क्योंकि यह धूप का प्यासा होता है इसे धूप की बहुत जरूरत होती है और धूप मिलने के बाद इसके जो फ्लार से वह बहुत ही खुबसूरत जब तक इस पे धूप नहीं पड़ेगी यह पूरी तरीके से नहीं खुलेगा इसे धूप बहुत ही ज़ादा पसंद है उसी के साथ खुलता है क्योंकि आज मौसम थोड़ा सा कम धूप वाला है तो कैलंडूला भी थोड़ा सा ही खुला है तो चलिए आज के लिए इतना ह फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ चानल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले वीडियो को लाइक जरूर करें थांक्यू सो मच बाबाई